आप देख रहे हैं India News का डिजिटल प्लेटफॉर्म। क्या आप bigg boss देखते हैं? और अगर bigg boss देख रहे हैं, ankita lokhande के फ़ैन हैं, तो क्या आपको अंकिता और विकी की जोड़ी परेशान कर रही है या फिर सैड कर रही है? क्योंकि जिस तरीके से दोनों के लड़ाई झगड़े हो रहे हैं और अब दोनों के झगड़ों में जिस तरह की बातें एक दूसरे को बोली जाती हैं, वो फैंस को तो बहुत ज़्यादा हर्ट कर रही हैं। अब दोनों का फ्यूचर क्या होगा? क्या bigg boss के घर में ही दोनों के झगड़े हो रहे हैं, बाहर निकलकर सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा या फिर क्या नॉर्मल करने की कोशिश होगी? ये तो सभी जानना चाहते हैं, ख़ासतौर से ankita lokhande के फ़ैन। अच्छी खासी फ़ैन फॉलोइंग उनकी है, लेकिन अभी हालिया एपिसोड में दोनों की माँ bigg boss के घर में पहुंची थी और इससे पहले भी एक मर्तबा आपको याद होगा जब विकी और अंकिता दोनों की माँ को एक साथ शो में लाया गया था, तब वर्चुअली दोनों के बीच में बातचीत हुई थी, यानी कि दोनों अपने पेरेंट्स से बात कर रहे थे, अपनी माओ से बात कर रहे थे। इस बार bigg boss के घर में एंटर कराया गया था दोनों की माँ को और यहाँ bigg boss के घर से निकलने के बाद जो विकी जैन की माँ है रंजना जैन, उनके जरिए कुछ टिप्पणी की गई हैं, कुछ बयान दिए गए हैं, जिसके बाद फैंस गुस्सा भी दिखा रहे हैं और फिर क्रिटिसाइज भी एक तरीके से विकी जैन की माँ को किया जा रहा है। विकी जैन की माँ जो मीडिया में ये बता रही हैं कि भाई अंकिता और विकी की शादी के लिए हम लोग राजी नहीं थे, विकी ने अपनी मर्जी से शादी की है, अब शादी की है तो वो निभाएगा। इससे पहले के एपिसोड में भी जब अंकिता की माँ और विकी की माँ एक साथ में गई थी, उस टाइम भी रंजना जी को क्रिटिसाइज किया गया था क्योंकि वो बहुत ज़्यादा बोल रही थी और अंकिता की माँ को बोलने नहीं दिया जा रहा था। अभी उन्होंने bigg boss के घर से निकलकर एक टिप्पणी की है जिसमें वो खर्चों को लेकर बात कर रही हैं, जिसमें वो कह रही हैं कि पालना तो पड़ता है। इस पर rashami desai जो कि जानी मानी टीवी एक्ट्रेस हैं और बड़ी सेलिब्रिटी हैं और bigg boss के घर में भी रह चुकी हैं, एक बड़ा एक्सपीरियंस उन्हें है, उन्होंने ankita lokhande को सपोर्ट करते हुए अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर एक पोस्ट शेयर किया, एक स्टोरी शेयर की, जिसमें वो बता रही हैं कि ankita lokhande एक बड़ी पर्सनालिटी है और उसको नेचर वाइज हम लोग जानते हैं, इसीलिए मैं उसको बहुत प्यार करती हूँ। अंकिता तुम्हें बदलना नहीं है, लेकिन हाँ अगर तुम पर इस तरह की टिप्पणी हो रही है, यानी कि वो विकी जैन की माँ को एड्रेस करते हुए लिखती हैं कि आंटी आपको बोलने से पहले सोचना चाहिए। जिस तरह की टिप्पणी की गई है उसको लेकर फैंस का अलग-अलग रिएक्शन सामने आ रहा है और कशिश मेरे साथ में है जो कि एंटरटेनमेंट बीट को कवर भी करती हैं, वो बेहतर तरीके से आपको समझा पाएंगी, बता पाएंगी कि विकी की माँ ने क्या कहा है। कशिश, बुरा तो आपको भी लगा है, अब ज़रा बता दीजिए कि विकी की माँ ने क्या कहा।
जी, जब विकी की मॉम घर में आई थी तो उन्होंने अ, बहुत ही सबसे बात करा, लेकिन कहीं न कहीं अंकिता को पहले उन्होंने इग्नोर करा। फिर जब उन्होंने देखा कि माहौल जो है ना थोड़ा अच्छा नहीं हो रहा, फिर उन्होंने अंकिता से बात करी, bigg boss ने उनको मी टाइम दिया, जहाँ पे उन्होंने बोला कि अ, जो अंकिता हैं वो विकी को जब लात मारती हैं तो उनके पापा ने उनकी मॉम को कॉल करा था, जिसकी वजह से वो कहीं न कहीं बहुत ज़्यादा हर्ट हो गई थी। और बाहर जाके भी उन्होंने इंटरव्यूज़ में सिर्फ ankita lokhande की बुराई करते हुए इंटरव्यूज़ दिए और उनको कहीं न कहीं ऐसा लग रहा है कि ये सब रिकॉर्ड नहीं हो रहा। और अ, मैं सिर्फ ankita lokhande की एज अ सास उनके लिए ये नहीं बोलना चाहूँगी, लेकिन एक लड़की के उससे बोलना चाहूँगी कि अगर किसी की सास उसके बारे में ऐसा बोल रही है तो बिल्कुल अच्छा नहीं है और कहीं ना कहीं ये गलत ही लग रहा था मुझे भी।
और वो बात आपको भी चुभी जिसमें अंकिता कहती है कि मम्मा आप जानते हो मेरे डैडी की डेथ हुई है और मेरी माँ अकेली हैं, क्योंकि उन्होंने वो सीन देखकर बता रही थी कि विकी के पापा ने उनकी अंकिता की मम्मी को कॉल किया था और ये पूछा था कि भाई क्या आप भी अपने पति को ऐसे ही मारती थी?
जी हाँ, ये अ, उन्होंने उनकी मॉम को कॉल करा था, अंकिता की मॉम को, कि क्या आप भी अपने व- अपने पति को इसी तरह लात से मारती थी। तो वो जो सीन था वो सुन के अंकिता भी काफ़ी हर्ट हुई थी और एज अ फ़ैन हम भी बहुत हर्ट हुए थे, क्योंकि किसी की मॉम जो कि अकेली है उनको कॉल करके ऐसे बोलना, तो वो कहीं ना कहीं उनकी मॉम भी हर्ट हुई थी। और कल के इस एपिसोड में हमने देखा भी था कि उनकी मॉम जो है ना क- अ, बोल नहीं रही थी और कल भी वो बोल रही थी तो विक्की की जो मॉम है जो घर में आ रखी है वो उनको बार बार रोक रही थी कि नहीं तुम क्यों बोल रही हो, ऐसे बोलो, तुम मत बताओ कुछ भी। तो कहीं ना कहीं अंकिता जो है हाँ वो रोक रही थी और ये वो टिपिकल सास वाला जो है करेक्टर उनके अंदर साफ वो नजर आ रहा था।
डोमिनेट कर। अच्छा, bigg boss के घर में जाने से पहले विकी और अंकिता बहुत लविंग कपल दिखते थे, बहुत प्यार, बहुत अच्छा बॉन्ड उनके बीच में दिखता था। घर में जाने के बाद ठीक उल्टा दिख रहा है। तो बतौर फैन आप क्या एक्सपेक्ट करती हैं और क्या आप प्रिडिक्शन करेंगी दोनों के रिश्ते को लेकर? बहुत रिश्ते बनते भी हैं, टूटते भी हैं इस घर में।
भी हैं। तो ये अ, जैसे हमने एक लास्ट प्रीवियस सीजन में देखा, एक कपल आया था पहले, रुबीना और अभिनव, जो कि उनका रिश्ता था वो टूटने वाला था, वो अपने रिश्ते को बचाने के लिए आए थे। तो फैंस जो है वो सोशल मीडिया पे यही बोल रहे हैं कि एक कपल आया था अपना रिश्ता बचाने के लिए और ये कपल आए हैं शायद अपना रिश्ता दाव पे लगाने के लिए। तो ये विक्की जैन जो है कहीं ना कहीं उन्होंने स्टार्टिंग में बोला था कि ankita lokhande उनकी इन्वेस्टमेंट है। तो यहाँ तक पहुँचाने के लिए ankita lokhande, जैसे कि उनकी सास ने भी बोला कि अ, अगर वो किसी नॉर्मल लड़की से उनकी शादी करवा देती तो वो bigg boss तक उनको नहीं लेके आ पाती, इसलिए उन्होंने शादी के लिए हाँ भरी है, वरना उनको ankita lokhande पसंद नहीं थी। तो ये तो इनके चल ही रहा है।
यानी कि नेम फेम पाने के लिए विकी ने अंकिता से शादी की और अब bigg boss के घर में वो आ भी गए हैं, अच्छा खेल भी रहे हैं, तारीफ उनकी अच्छा खेलने के लिए होती है, लेकिन bigg boss का गेम खेलना अलग बात है, रिश्तों को बचाए रखना, संजोए रखना अलग बात है। अब बतौर फैन लोग तो यही उम्मीद कर रहे हैं कि दोनों का रिश्ता बना रहे, अच्छा रहे, लेकिन आगे क्या होगा और आप क्या सोचते हैं ज़रूर बताइएगा।